कौन होते हैं हमारे इष्ट देवता? आज मैं इसी बारे में चर्चा करूंगी। मैं dr.Ramaa Joshi, ज्योतिषी, रेकी हीलर, वास्तु कंसल्टेंट। मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को subscribe करें और मेरी वीडियोस को लाइक करें। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है मुझसे पूछिए, मैं उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगी। हम लोग जब भी किसी की कुंडली देखते हैं या कुछ भी हम लोग बताते हैं तो हम कहते हैं आप अपने इष्ट देवता की पूजा कीजिए। हर एक को अपने इष्ट देवता की पूजा करनी चाहिए। तो सवाल ये उठता है, आखिर ये इष्ट देवता है कौन, जिनके बारे में हम इतना बोलते हैं कि उनकी पूजा करनी चाहिए, जरूरी है। क्यों जरूरी है? कौन है वो? इष्ट का मतलब क्या है? हम सब जानते हैं कि हम सब एक सोल भी हैं, एक आत्मा भी हैं, हम सब एक अलग-अलग आत्मा है जो कि नए-नए जन्म लेती है और उसके बाद उसमें उनको नया शरीर मिल जाता है, लेकिन आत्मा एक ही होती है। ये जो रूल है इसको हम सब मानते हैं। जो हम ये जन्म पत्री देखते हैं और जो इष्ट देवता की बात करते हैं वो सब इस बात को मानते हैं। तो हमारे जो इष्ट देवता होते हैं वो हमारी सोल के, हमारी आत्मा के केयर टेकर होते हैं। वो हमेशा हमारा ध्यान रखते हैं, हमारे साथ होते हैं, हमारी प्रॉब्लम्स को समझते हैं, हमें सपोर्ट करते हैं। अगर हम उन्हें पूजा करेंगे, उनका ध्यान देंगे, उनसे अपनी प्रॉब्लम शेयर करेंगे और उन्हें पता चलेगा कि हमें किस चीज़ की ज़रूरत है, तो वो अपने आप ही हमारी सारी चीज़ें पूरी करने लगेंगे, क्योंकि उनका काम ही है हमारी केयर करना। वो हमारी सोल की, हमारी आत्मा के केयर टेकर्स होते हैं, वो हमारी आत्मा के पेरेंट्स होते हैं, माता-पिता होते हैं वो हमारी आत्मा के। वो हमेशा हमारे साथ जुड़े रहते हैं, कभी भी हमसे अलग नहीं होते। जैसे हमारे माँ-बाप कभी भी हमसे अलग नहीं हो सकते, चाहे हम उनसे दूर चले जाएं, लेकिन हम रहेंगे तो उन्हीं की संतान। ऐसा तो नहीं है कि हम उनके संतान नहीं रहेंगे। कभी भी हमें कोई दिक्कत होगी तो माँ-बाप को तो परेशानी होगी ना, हम उन्हें बताएंगे, चाहे कुछ भी हो, वो कोशिश करेंगे ना हमारी पूरी सहायता करने की, और सहायता करेंगे भी, कोशिश ही क्यों करेंगे, सिर्फ वही है जो हमेशा हमारी सहायता करेंगे। बहुत सारे रिश्ते होते हैं हमारी लाइफ में जिनको हम निभाते हैं, जिनके साथ हम अपनी ज़िंदगी जीते हैं, लेकिन जब भी हमें कोई तकलीफ होती है तो हम क्या करते हैं, ओए मम्मी, हमारे मुँह से निकलता है ना। क्यों निकलता है? क्योंकि जो माँ है हमारी, उसकी जगह कोई नहीं ले सकता। वैसे ही जो हमारे इष्ट देवता हैं उनकी जगह भी कोई भी नहीं ले सकता। वो भी हमारे केयर टेकर हैं, हमारी माँ की तरह बिल्कुल हमारा ध्यान रखते हैं। उन्हें पता होता है कि कब हम परेशान हो रहे हैं, हमें किस चीज़ की ज़रूरत है। अब उन्हें याद ही नहीं करेंगे, हम उनकी परवाह ही नहीं करेंगे, तो फिर वो हमारी किस प्रकार से सहायता कर पाएंगे, कैसे हमें बता पाएंगे कि आप ऐसे ऐसे इन चीज़ों को करो। अगर हम उनकी पूजा करेंगे, हम उनका ध्यान रखेंगे, हम देखेंगे, उनसे बातचीत करेंगे, तो उनको पता रहेगा, वो हमें अपने आप ही गाइड करते जाएंगे, हमारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते जाएंगे, हमें सपोर्ट करते जाएंगे, जो गलत रास्ता है उससे हमें बचाते जाएंगे, हमें सही शिक्षा देंगे, सही संस्कार देंगे, सही रास्ते पे चलने को बोलेंगे और हमेशा उन्हें पता होगा कि हम किस तरीके के इंसान हैं और हमारे पे क्या सूट करता है। माँ को पता होता है कि मेरा ये बच्चा कैसा है और इसको क्या चीज़ सूट करेगी या क्या सूट नहीं करेगी, क्या परिस्थितियाँ सूट करेंगी और ये किन लोगों के साथ कैसा बर्ताव करता है। उसी प्रकार से जो हमारे इष्ट देवता, उन्हें पता होता है कि हम इंटरनली कैसे हैं। हम चाहे लोगों के सामने अपना व्यवहार कैसा भी दिखा दें, कैसा भी बना लें, लेकिन हम इंटरनली एक अलग ही व्यक्तित्व होते हैं जो कि हमारे इष्ट को पता होता है और वो उसके हिसाब से हमें आगे गाइड करते हैं। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अपने इष्ट देवता की पूजा करना और ये समझना कि इष्ट देवता है क्या। अगर हम इस चीज़ को इम्पोर्टेंस ही नहीं दें कि नहीं हम तो सबकी पूजा करते हैं, कोई बात नहीं, सारे ही तो भगवान हैं, हमारे मंदिर में सब हैं। देखिए सब होते हैं हमारे साथ जीवन में, लेकिन माता पिता एक ही होते हैं, माँ एक ही होती है, वैसे ही इष्ट देवता एक ही होते हैं। आप सबकी पूजा कीजिए, मैं नहीं कह रही कि आप सिर्फ अपने इष्ट देवता की पूजा कीजिए, आप सबकी पूजा कीजिए, कोई मनाही नहीं है, लेकिन इष्ट देवता की पूजा स्पेशल कीजिए, ज़्यादा कीजिए, रेगुलर कीजिए, वो ज़रूरी है क्योंकि वो आपकी आत्मा के पेरेंट्स हैं, माता पिता हैं, वो आपके आपके सपोर्टर हैं, वही आपको तारेंगे, वही आपको आगे लेके जाएंगे, वही आपका हाथ पकड़ के चलते हैं, उन्होंने ही आपको चलना सिखाया है इस जीवन में। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इष्ट देवता को समझना। इष्ट देवता के महत्व को हम सबको समझना बहुत ज़रूरी है। जब तक हम ये सब नहीं समझेंगे, हम अपने इष्ट देवता के बारे में जानना भी नहीं चाहेंगे और हम उनकी पूजा भी नहीं करना चाहेंगे। आज के लिए इतना ही। मैं फिर आप लोगों से बहुत सारी बातें करूंगी, तब तक आप ज्योतिष का सम्मान कीजिए, ज्योतिषियों का सम्मान कीजिए। मैं dr rama joshi, नमस्कार।